हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें, ताकि हमारी हर चैनल की वीडियो की अपडेट आप तक समय अनुसार पहुंच सके। दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, आज A R C finance जो कंपनी है, इसने अपने क्यू वन के नंबर्स पेश करने थे, तो नंबर्स आ चुके हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम नंबर्स को डिस्कस कर लेते हैं। जी, यहाँ आप देख सकते हैं कि A R C finance limited के जो नंबर्स हैं वो आ चुके हैं। एक आज एक अगस्त के दिन ये नंबर्स आने थे। चलिए हम नंबर्स को देख लेते हैं कैसे नंबर्स आज के इस कंपनी के रहे हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट डे था शेयर होल्डर्स के लिए। सबसे पहले देख सकते हैं आप, ये क्वांटिटीज़ यहाँ लैक्स में दी गई हैं। सबसे पहले रिवेन्यू आएगा, टोटल इनकम हम देखेंगे, total revenue from operation one zero five lakhs जो है इसका टोटल रिवेन्यू इस क्वार्टर में आया है, जो कि लास्ट क्वार्टर में फोर नाइन्टी फाइव था। तो आप देख सकते हैं सीधा सीधा बहुत बड़ी गिरावट जो है इस कंपनी के जो रिवेन्यू है उसमें हमें गिरती हुई नज़र आ रही है। But year on year basis पर अगर देखें तो आप देख सकते हैं कि अड़तीस लाख जो सेल्स होती थी year year on year last same quarter में, वो वन जीरो फाइव लैक्स बढ़कर हुई हैं। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग तीन गुना ज़्यादा तक कंपनी का रिवेन्यू उछला है। अब आ जाता है दोस्तों एक्सपेंसेस। सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर खर्चे आते हैं, क्योंकि अगर आपकी इनकम ज़्यादा है और आपके खर्चे कंट्रोल में नहीं है तो तब भी आपको प्रॉब्लम होती है। तो एक्सपेंस हम सभी जितनी भी इनके अलग अलग फाइनेंशियल कॉस्ट्स हैं, एम्प्लॉय बेनिफिट्स हैं, सबको इंक्लूड करने के बाद टोटल एक्सपेंस आप देख सकते हैं सेवेंटी सिक्स लैक्स का हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर में आप देख सकते हैं फाइव टू थ्री था। मींस लास्ट क्वार्टर में सेल्स भी बहुत ज़्यादा थी, बट उसी के कंपैरिजन में जो कंपनी के खर्चे थे वो भी बहुत ज़्यादा थे, और इसी वजह से पिछले क्वार्टर में ये कंपनी लॉस में लॉस में हमें जाती हुई दिखाई दी थी। बट इस क्वार्टर में कंपनी ने अपने कहीं ना कहीं खर्चों को भी कंट्रोल किया है। उसके बाद अगर हम बात करें year on year basis last quarter की, तो वहाँ तेईस पॉइंट आठ एक लाख रुपए के खर्चे थे। अब बात आ जाती है प्रॉफिट की, या प्रॉफिट हुआ है या लॉस, तो सीधा सीधा आप देख सकते हैं प्रॉफिट होता है इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। तो यहाँ इस क्वार्टर में अच्छी बात यह है कि कंपनी को कंपनी को यहाँ प्रॉफिट हुआ है। आप देख सकते हैं प्रॉफिट लॉस इक्कीस लाख इक्कीस लाख रुपए का प्योर प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर में जहां बीस लाख की कंपनी को लॉस हुआ था उसके मुकाबले इस क्वार्टर में इक्कीस लाख की कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप देख सकते हैं प्रॉफिट यहाँ डबल होता हुआ दिखा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर सेल्स भी आपको तीन गुना होता हुई दिखाई दी है। देखिए दोस्तों, ये स्टॉक का नेचर ही ऐसा है। आगे अगर हम ई पी एस की बात कर लें, अर्निंग पर शेयर में अगर मैं क्वांटिटीज़ को देखूं तो आप देख सकते हैं zero point zero zero four आया है ई पी एस, जो कि लास्ट क्वार्टर में नेगेटिव था और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर डबल जो है ई पी एस होता हुआ हमें दिखाई दिया है। दोस्तों अभी कुछ साथी बोलेंगे कि सर कंपनी का रिवेन्यू तो बहुत ज़्यादा डाउनफॉल आया है। जी ये देखने ये बात है कि कंपनी में रिवेन्यू बहुत कम आया है, बट कंपनी प्रॉफिट में आई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त उछाल जो है कंपनी के सेल्स में भी हुआ है और खर्चे बहुत ज़बरदस्त तरीके से इतनी महंगाई के बावजूद कंट्रोल किए हैं। अब मैं आपको एक और बड़ा इंपॉर्टेंट डेटा यहाँ दिखाता हूँ जिसको देखकर आप थोड़ा सा समझेंगे। जी यहाँ आप देख सकते हैं, ये मैंने कुछ पहले के क्वार्टर्स के रिजल्ट्स, आप यहाँ सेल्स देखिए इस कंपनी में कितनी वोलेटिलिटी है। ये मैंने पहले भी अपनी कई वीडियोस में बताया है कि इसमें जो सेल्स हैं उसमें काफ़ी भयंकर वोलेटाइल रहता है। आप यहाँ देखिए जीरो पॉइंट तेईस लाख करोड़ के सेल्स थे, then zero point seven three, then zero point two five. यहाँ देखिए सीधा साढ़े तीन करोड़ की सेल पहुँच गई और यहाँ तो बिल्कुल ही अदर इन मीन्स साढ़े बाईस करोड़ की सेल पहुँची। यहाँ देखिए four point seven nine then four point nine six, but अभी कम हुई है। बट अच्छी बात यह है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए zero point two nine lakhs का हुआ है, जो कि पिछले चार क्वार्टर के कंपैरिजन में ज़्यादा दिखाई दे रहा है। वहीं नेट प्रॉफिट भी आप देखिए, जो लास्ट क्वार्टर में ज़्यादा सेल्स होने के बावजूद कंपनी लॉस में थी, बट यहाँ आज कंपनी जो है दोबारा से प्रॉफिट में आई है। तो नंबर्स अच्छे आए हैं क्योंकि कंपनी का जो खर्चा है वो अच्छी तरीके से कंट्रोल किया है। सेल्स इनकी पहले भी आप देख सकते हैं, ये जो पैटर्न है यहाँ आपको दिखाएगा कि सेल्स इनकी पहले भी इतनी भयंकर वोलाटाइल रही हैं, बट अच्छी बात यह है कि कंपनी प्रॉफिट में आई है। बट मुझे थोड़ा सा और ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी आज के कंपनी के इस रिजल्ट से, थोड़ी वो कम फुलफिल हुई हैं, क्योंकि मैं मुझे लगता था कि कंपनी इससे ज़्यादा कर सकती है। तो अब तो कल ही, आज तो स्टॉक में हमें डाउनफॉल देखने को मिला था, कल देखेंगे कि बाज़ार जो है इन रिजल्ट्स का कैसे welcome करता है या फिर पुनिश करता है स्टॉक को। तो ये थे आज की वीडियो में जो A R C finance हैं, बहुत साथी वेट कर रहे थे रिजल्ट के बारे में, ये अपडेट मैंने आप सभी को दी है। अगर आपको अपडेट अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।